हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9th Science का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है Laws of Motion. हमने इसके दो लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं, वो दो लेक्चर्स में मैंने काफ़ी बेसिक्स कवर कर दिए हैं। आज हम करेंगे इसका लेक्चर 3, जिसमें हम लोग डेरिवेशन देखेंगे तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन का। अगर आपने इसके पहले का लेक्चर नहीं देखा है तो आपको डेरिवेशन नहीं समझ में आएगा। इसके पहले का लेक्चर देखिए, वो जो इक्वेशंस है उसको क्वेश्चंस पे अप्लाई करके देखिए, ताकि आपको जो प्रॉब्लम्स है वो ईजी लगे। नहीं तो आप डायरेक्टली डेरिवेशन देखेंगे तो आपको लगेगा बाप रे ये अप्लाई कैसे करना है। बट अगर पहले ही प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया इक्वेशन यूज करके तो आपको समझ आएगा कि इक्वेशंस काफी सिंपल है। चलो शुरू करते हैं डेरिवेशन से। तो लेक्चर 2 में ये वाला पार्ट हमने पूरा कर लिया था। Equations of motion using graphical method पे हम आए थे और ये तीन इक्वेशन यूज करके मैंने आपको प्रॉब्लम सॉल्व करवाए थे। जो सॉल्व एग्जाम्पल्स है वो प्लस जो पीछे एक्सरसाइज में दिए वो। अब हम करेंगे ये derivation, equation describing the relation between velocity and time. अब यहाँ पे ना जगह थोड़ी कम है, इसलिए ये सेम फिगर मैं कॉपी कर रहा हूँ एक जगह पर और वहां पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये डेरिवेशन कैसे होता है। ठीक है, जो ये फर्स्ट इक्वेशन होता है ना, that is relation between velocity and time, जो हमने यूज किया v equal to u plus a t, इसका डेरिवेशन पूछा है उसने। ठीक है, तो वो डेरिवेशन हम लोग करते हैं। तो जो फर्स्ट इक्वेशन है उसमें v u t a, ये चार के बीच में रिलेशन निकालना है। हम लोगों को एक्सेलरेशन का डेफिनेशन पता है। Acceleration is nothing but rate of change of velocity. Change of velocity का मतलब क्या? Final velocity minus initial velocity. और रेट का मतलब क्या? आप टाइम से उसको कंपेयर करें, तो यहाँ पे डिवाइड बाय टी, इससे पता चल जाएगा ये चेंज का रेट क्या है। ठीक है, इसलिए एक्सेलरेशन का डेफिनेशन से हमको ये फॉर्मूला मिल गया। ये एक्सेलरेशन क्या होता है? ए। अब ये फिगर जो दिया है उसको समझो। This is a velocity time graph. Velocity time graph मतलब वाई एक्सिस पे वेलोसिटी दिया हुआ है और एक्स एक्सिस पे टाइम दिया हुआ है। ठीक है, ये यहां से क्यों शुरू हो रहा है, यहां पे से क्यों शुरू नहीं हो रहा? जनरली ऐसे होता है ना, लाइन यहां से शुरू होता है। इसका मतलब क्या है कि जब जीरो पे जो ऑब्जेक्ट है उसकी वेलोसिटी जीरो नहीं है, हम लोग ऐसे यहाँ पे खड़े हैं, यहाँ से गाड़ी ऑलरेडी जा रही है, पास हो रही है, तो हमने यहाँ पे देखा ना उसको, तो यहाँ पे उसकी वेलोसिटी जीरो है क्या? नहीं, वो गाड़ी ऑलरेडी कोई स्पीड पे थी। ठीक है, उसकी कोई वेलोसिटी थी। तो हमने जब t equal to zero, time zero पे उसको देखा तो उसकी वेलोसिटी कुछ तो थी, जीरो नहीं थी। तो let's say वो कोई वैल्यू थी u, या हो सकता है ये 10 हो, तो आप y axis पे यहाँ पे 10 प्लॉट करेंगे और टाइम क्या है जीरो, तो ये वाला पॉइंट आ जाएगा ना। इंस्टेड ऑफ जीरो कॉमा जीरो यहाँ पे आ रहा है जीरो कॉमा टेन, क्योंकि y axis का वैल्यू जीरो पे 10 है। ठीक है, तो वहां से वो शुरू हुआ है, इसका मतलब इसका जो स्टार्टिंग का वेलोसिटी है वो जीरो नहीं है। तो ये ग्राफ हमने ऐसे बना लिया। ठीक है, और आफ्टर टाइम टी, टी कितना है नहीं पता, टी हो सकता है 10, 100, 1000, कुछ भी हो सकता है, इसलिए उसको खाली टी लिखा है। सिर्फ टी वेरिएबल देख के डरने का नहीं, इसका मतलब टी का कोई भी वैल्यू हो सकता है। टाइम टी पे उसकी वेलोसिटी यहां तक पहुंच जाती है। ये वेलोसिटी बढ़ क्यों रही है? दिख रहा है ना, वेलोसिटी ऊपर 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 जाते जा रही है, बढ़ रही है ना वाई एक्सिस पे, देखो।
यहाँ पे वैल्यू क्या है उसका, इधर जो आएगा वो ना, पहले वैल्यू u था, बढ़ बढ़ के देखो हर जगह बढ़ रहा है, पहले इधर हुआ, फिर इसके बाद यहाँ आया, फिर इसके बाद इधर आया, फिर b पे उसकी वेलोसिटी क्या है, ये वाला पॉइंट, तो बढ़ रही है। क्यों बढ़ रही है? बिकॉज एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। ठीक है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, जो डेरिवेशन है वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मतलब वो स्पीड और वेलोसिटी हमेशा उसकी बढ़ाते रहेगा। तो ये हमने v minus u upon t लिया, एक्सेलरेशन a होता है। ये v कितना है देखो, v यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी है, हमेशा हम लोग v फाइनल लेते हैं ना, यहाँ पे देखो फाइनल अगर मुझे निकालनी है तो मैं ऐसे y एक्सिस पे लेके आऊंगा, वेलोसिटी y एक्सिस पे है ना, तो ये पॉइंट पे अगर मुझे वेलोसिटी चाहिए तो मैं y एक्सिस पे एक लाइन लेके आऊंगा, ये पॉइंट को नाम दे दिया v। ठीक है, एंड जो u है वो देखो, u यहाँ पे एक्सिस के ऊपर ये कहीं पे लाइन लेके जाने की जरूरत ही नहीं है, तो उसकी वैल्यू है u। अब v को अगर मैं निकालूं तो देखो यहां से लेके यहां तक जो लेंथ है वो v है, करेक्ट। तो ये क्या हो गया, OC दिख रहा है यहाँ पे OC, और u क्या हो गया, u यहां से लेके यहां तक है OD। ठीक है, तो मैंने u के जगह पे OD डाल दिया, v के जगह पे OC डाल दिया। What is OC minus OD? ये पूरे OC में से आप OD सब्ट्रैक्ट कर दो तो क्या बचेगा, यहां से लेके यहां तक का लेंथ बचेगा ना, ये पूरी लाइन में से ये वाला पार्ट निकाल दो तो बचा CD, तो OC माइनस OD आ गया आपको CD। तो CD की वैल्यू क्या आ गई, ये T को उधर भेज दो, CD की वैल्यू आ गई A इंटू टी। ठीक है, ये बन गया इक्वेशन वन। इसको यूज करेंगे हम लोग आगे, कैसे यूज करेंगे, अब ग्राफ से प्रूव करने बोला, अगर ग्राफ से प्रूव करने नहीं बोला होता ना तो यहाँ पे देखो A एक्सेलरेशन A होता है ना, ये टी को इधर भेजो तो क्या आ जाएगा, A T equal to V minus U, ये माइनस यू को उधर भेजो क्या हो जाएगा उधर जाके प्लस यू, क्या बन गया v equal to U plus A T आ गया ना। ऐसे ही डिराइव हो गया ना इक्वेशन ऑफ मोशन पहला, लेकिन नहीं कर सकते, आपको ग्राफ से डिराइव करना है, नहीं तो यही लाइन पे डेरिवेशन खत्म हो जाता। तो ग्राफ में अगर इसका डेरिवेशन करना है तो आप क्या बोल सकते हो, ये जो BE है, ठीक है, ये BE को मैं ऐसा लिख सकता हूं AE प्लस AB। देखो यहाँ पे BE पूरा लेंथ है पर उसको दो टुकड़ों में डिवाइड किया, A से लेके AE तक और A से लेके B तक। ठीक है, ये दो टुकड़ों का प्लस करूंगा तो BE आ जाएगा, लेकिन ये AE जो टुकड़ा है that is equal to OD, and ये AB जो टुकड़ा है AB, ये और CD सेम है ना, बिकॉज देखो ना ये रेक्टेंगल है ना, सब 90 डिग्री है, तो ये लेंथ और ये लेंथ सेम है, तो AB के जगह मैं लिख दूंगा CD और AE के जगह लिख दूंगा OD। तो AE के जगह लिखा OD, AB के जगह लिखा CD। OD क्या है भाई, O से लेके D तक का डिस्टेंस कितना है U, तो OD के जगह पे आ गया U, और CD कितना है, CD है AT जो यहाँ पे था। BE कितना है, BE is this, but B से लेके E तक का डिस्टेंस मैं बोल सकता हूँ ये OC है, बोल सकता हूं कि नहीं ओ सी? और ओ सी कितना है, ओ से लेके सी तक का डिस्टेंस है वी, तो वहां पे आ गया वी। ठीक है, आपको चाहिए तो आप यहाँ पे ओ सी लिख सकते हो। ठीक है, बी के जगह पे ओ सी आएगा और ओ सी का वैल्यू कितना है वी। अच्छे से देखो यहाँ पे ओ से लेके सी तक का वैल्यू है वी, ओ से लेके डी तक का वैल्यू है यू। ठीक है, और ये जो है सी डी, ये हमने निकाला था ए टी। बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके आपका फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन आ गया। आया समझ में? याद रखना ये आपको डेरिवेशन ऐसे करके बताना पड़ेगा तो ही फुल मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, चलो नेक्स्ट करते हैं। अब हम लोगों को सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन निकालना है। सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन आपको एस, टी, यू और ए के बीच में रिश्ता देता है। ठीक है, अब वेलोसिटी टाइम ग्राफ में एस कहां से आएगा? हम लोगों ने लेक्चर टू में किया था कि इसके अंडर का जो एरिया होता है वो आपको देता है एस। तो अगर मैं ये एरिया शेड कर दूं तो ये जो शेडेड एरिया ये मुझे क्या देगा, एस। ये शेडेड एरिया क्या है देखो, it is nothing but a quadrilateral जिसका नाम है डी ओ ई बी। एक क्वाड्रिलेटरल है, ये लोग क्वाड्रेंगल बोलते हैं लेकिन क्वाड्रिलेटरल है, चार साइड वाला फिगर है। बट ये चार साइड वाले फिगर को मैं दो चीजों में डिवाइड कर सकता हूँ, एक ये rectangle D O E A plus ये वाला ट्रायंगल डैब, ठीक है, डी ए बी, दो चीजें हैं ना इसमें। तो instead of finding this whole trapezium, एक टुकड़ा ये ले लिया, एक टुकड़ा ये ले लिया। ये रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा, रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो लेंथ ले लिया उसका ए ई और ब्रेथ ले लिया ओ ई। ठीक है, और ट्रायंगल डी ए बी का एरिया क्या होगा, half into base into height, तो half into D A into A B, A B into D A लिखो कि डी ए इंटू ए बी लिखो, फर्क नहीं पड़ता। व्हाट इज ए ई, देखो ए ई मतलब ये वाला डिस्टेंस, क्या मैं बोल सकता हूँ ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा, सेम है ना रेक्टेंगल में। और यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है देखो यू, तो ए के जगह आ गया यू. ओ ई कितना है, ओ से लेके ई तक का डिस्टेंस टी, ये टाइम है ना स्केल पे, एक्स एक्सिस पे टाइम है, तो आ गया टी। ए बी के जगह मैं लिख सकता हूँ सी डी, है ना, ए बी और सी डी सेम होगा। और डी ए के जगह, ये जो डी ए है उसके जगह मैं लिख सकता हूँ ओ ई। सी डी क्या है, फर्स्ट इक्वेशन में हमने निकाला था सी डी का वैल्यू होता है ए टी, याद है ना। देखो यहाँ पे C D equal to A T हमने फर्स्ट इक्वेशन में निकाला था, तो वो यहाँ पे यूज कर लिया। और ओ ई का वैल्यू अब भी मैंने आपको बताया ओ से लेके ई तक कितना है टी, तो वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया U into T U T, C D के जगह पे आ गया ए टी, ओ ई के जगह पे टी, ये टी इंटू टी कितना हो जाएगा टी स्क्वायर, तो आ गया हाफ ए टी स्क्वायर। यहाँ पे तो एस था, तो हमको सेकंड इक्वेशन मिल गया S equal to U T plus half A T square. कैसे निकाला सेकंड इक्वेशन, ये जो ग्राफ दिया था इसमें इसके नीचे का एरिया निकालेंगे तो हमेशा हमको डिस्प्लेसमेंट मिलता है, डिस्प्लेसमेंट मतलब एस, तो बस इसका एरिया कैलकुलेट कर लिया, उसको दो स्प्लिट कर दिया, एक रेक्टेंगल और एक ट्रायंगल, ठीक है, और वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके ये इक्वेशन हमको आ गया। आया समझ में? दिख रहा है एस टी यू ए के बीच में रिश्ता है, एस टी यू ए, और कुछ इसमें है क्या? नहीं है।
डन। तीसरा डेरिवेशन करते हैं अभी, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। ये कौन सा था? सेकंड इक्वेशन था। अभी थर्ड इक्वेशन काफी सिंपल है, इसमें हम लोग एस यू वी ए के बीच में रिश्ता निकालते हैं। सेम फिगर यूज करेंगे वेलोसिटी टाइम वाला, इसमें भी नीचे जो एरिया है वो निकालेंगे। जो एरिया आता है नीचे वो हमको क्या देता है? डिस्प्लेसमेंट। तो अगर मुझे डिस्प्लेसमेंट एस चाहिए तो क्या आएगा? Area of quadrilateral D O E B. अब ये डी ओ ई बी देखो एक ट्रपीजियम है, तो अगर मैं इसको ट्रपीजियम फॉर्म में लूं तो ट्रपीजियम का फॉर्मूला क्या होता है एरिया का? Half into sum of parallel sides into height. अब ये जो ट्रपीजियम है इसमें पैरेलल साइड्स ये वाला और ये वाला है, तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स की जगह पे आ जाएगा ओ डी, ये वाली साइड, प्लस बी ई, और इसकी हाइट क्या होगी? ये जो परपेंडिकुलर है यहाँ पे ये ना, तो या तो मैं डी ए लिख लूँ या ओ ई लिख लूँ, दोनों सेम है ना, डी ए और ओ ई सेम हाइट है ना। हाइट क्या होता है? दो पैरेलल लाइंस के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो होता है हाइट। तो यहाँ पे डी ए भी है हाइट और ओ ई भी, दोनों इक्वल। तो मैं ओ ई ले लेता हूँ बिकॉज ओ ई का वैल्यू मुझे पता है कि टी है, तो ओ ई की जगह पे डाल दिया टी। ओ डी क्या है? ओ से लेकर डी तक का डिस्टेंस है यू। बी ई क्या है? बी ई मतलब ये, इसका मुझे वैल्यू नहीं पता लेकिन मुझे इसका वैल्यू पता है ओ सी का। अगर बी ई और ओ सी को देखो तो बी ई और ओ सी इक्वल है, तो मैं ओ सी के जगह पे तो वी लिख सकता हूँ ना, तो बी ई के जगह पे भी वी लिख सकता हूँ। ठीक है, बी ई और ओ सी इक्वल है, तो मुझे मिल गया ओ डी प्लस बी के जगह पे यू प्लस वी, ओ ई के जगह मिला टी। अब मुझे टी तो चाहिए ही नहीं, ये इक्वेशन में टी है ही नहीं, दिख रहा है S U V A, T है ही नहीं इसमें, तो मुझे टी को भगाना है। तो टी को कैसे भगाऊंगा? एक्सेलरेशन के फॉर्मूले से। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या आएगा? डेफिनेशन था rate of change of velocity, change of velocity और रेट मतलब टाइम, तो v minus u upon t. अब मुझे यहाँ से टी का वैल्यू चाहिए क्योंकि मुझे ये टी भगाना है, तो ये टी को उधर भेजो तो ए इंटू टी आ जाएगा। अब मुझे यहाँ से टी का वैल्यू चाहिए तो ए को यहाँ से भगाओ, ए यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाके डिवाइड होगा, तो मुझे मिलेगा t equal to v minus u upon a. तो टी के जगह लिख दिया v minus u upon a. अब देखो यहाँ पे u प्लस वी है, उसको मैं v प्लस यू लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल लिख सकता हूँ। वन प्लस टू को टू प्लस वन लिख सकते हैं ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर वन माइनस टू होता तो उसको टू माइनस वन नहीं लिख सकते, बट प्लस साइन होगा तो ऑर्डर चेंज कर सकते हो। तो u प्लस वी को मैंने लिख दिया v प्लस यू, क्योंकि यहाँ पे v माइनस यू है। अब दिख रहा है क्या हो गया ये, आपने फॉर्मूला समझा था ना, x plus y into x minus y, या फिर a plus b into a minus b, क्या आता है? A square minus b square, eighth standard में पढ़ा था। तो जब v plus u into v minus u करोगे तो आपको आएगा v square minus u square, और ये नीचे टू और ये a मल्टीप्लाई होके हो जाएंगे टू ए। फिर ये टू ए नीचे अकेला है तो मैंने एक बड़ा डैश बना के टू ए लिख दिया, ये टू ए को उधर भेजो, यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहाँ मल्टीप्लाई होगा तो वहाँ पे आ जाएगा टू एस, टू एस नहीं है टू ए एस बोलते हैं। तो यहाँ बचा v square minus u square, ये माइनस यू स्क्वायर को उधर भेजो तो ये माइनस बन जाएगा प्लस यू स्क्वायर। अब मुझे वी स्क्वायर का वैल्यू लिखना है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, v square equal to u square plus two a s. ये है अपना थर्ड इक्वेशन।
आप देखो जो सेकंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन है वो सेम एरिया से आया है, ठीक है। सेकंड में मैंने क्या किया था, ये वाले पूरे ट्रपेजियम को दो इक्वल, दो टुकड़ों में बांटा, इक्वल नहीं, एक रेक्टेंगल और एक ट्रायंगल, फिर निकाला। और यहाँ पे क्या किया, ये ट्रपेजियम को ट्रपेजियम के फॉर्मूले से सॉल्व किया, और जो टी आ रहा था ना, वो टी को भगाया कैसे, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला यूज करके। ओके, ये तीनों आपको बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बहुत प्रैक्टिस करेंगे तभी जाके समझ में आने वाला है, नहीं तो नहीं समझेगा, बहुत हार्ड लगेगा। लेकिन जो क्वेश्चंस है, प्रॉब्लम्स है, वो सॉल्व करने के लिए डेरिवेशन आना जरूरी नहीं है, उसके लिए सिर्फ आपको इक्वेशन पता हो तो आपका काम हो जाएगा। तीन इक्वेशन है, मुझे पता है कि लेक्चर टू में मैंने बोला था पच्चीस बार लिखना है, तो आपने लिखा ही होगा, है ना। क्या था तीनों इक्वेशन, हम लोगों ने सीखा था v equal to u plus A T, s equal to U T plus half A T square and v square equal to U square plus two A S. First, second, third, तीन इक्वेशन, ठीक है। तो डेरिवेशन खत्म यहाँ पे। तो हम लोगों ने सबसे पहले ये वाला डेरिवेशन किया v equal to u plus A T, फिर सेकंड वाला डेरिवेशन जो है वो किया s equal to U T plus half A T square, and फिर थर्ड वाला किया v square equal to U square plus two A S. ये भी पाँच पाँच सात सात बार डेरिवेशन लिख लो तो आपको याद हो जाएगा, नहीं तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है इसमें, भूल जाते हैं बच्चे। नेक्स्ट टॉपिक है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। पहले वर्ड समझो, यूनिफॉर्म मतलब कांस्टेंट, सर्कुलर मतलब गोल गोल घूमना, ठीक है, मोशन मतलब घूमना, राइट। तो सर्कुलर मतलब गोल घूमना, बट कांस्टेंट स्पीड पे घूमना। Observe the tip of the second hand of a clock. तो अगर क्लॉक की आप सेकेंड हैंड देखोगे तो सेकेंड हैंड ऐसे घूमते रहती है ना पूरे time. What can you say about its velocity and speed? इसकी जो स्पीड है ये कांस्टेंट होती है, हर एक सेकेंड में सेम डिफरेंस होता है ना, स्पीड तो कांस्टेंट होती है। What about velocity? Velocity इसकी हर पॉइंट पे चेंज होती है। क्यों बताओ? स्पीड कांस्टेंट है और वेलोसिटी क्यों चेंज हो रही है? बिकॉज स्पीड के पास डायरेक्शन नहीं होता, वेलोसिटी तो डायरेक्शन भी होता है ना, तो हर एक पॉइंट पे इसका डायरेक्शन तो चेंज हो रहा है, राइट। अगर हर एक पॉइंट पे इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो हर एक पॉइंट पे वेलोसिटी भी चेंज होगी। As the tip is moving along a circular path, its motion is called uniform circular motion. Can you give more examples of such motion? सोच सकते हो कोई एग्जाम्पल दिमाग में कोई है तो कमेंट्स में मुझे बताओ कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन आपने कहाँ पे देखा है। अब ये लोग हम लोगों को ये इतना बड़ा जो दिया है ना, ये क्या है कि पहले इन्होंने एक स्क्वायर बनाया। स्क्वायर को कितने वर्टाइसेस होते हैं? एक, दो, तीन, चार, ठीक है। अभी आप पेंसिल से अगर ये बनाओगे, सपोज यहाँ पे नहीं था, आप बनाओगे तो कैसे आएगा? एक, फिर पेंसिल का डायरेक्शन चेंज होगा, दो, फिर चेंज होगा, तीन, फिर चेंज होगा, चार। अब ये चार साइड वाला था, पांच साइड वाला बनाओ, देखो पांच साइड वाला बनाओ तो भी एक, दो, pencil change, direction change, direction change, direction change, direction change. अभी छह साइड वाला बनाओ, एक, डायरेक्शन चेंज, डायरेक्शन चेंज, फिर से डायरेक्शन चेंज। सीधे सीधे पेंसिल नहीं जा रही ना, चेंज हो रहा है डायरेक्शन, राइट, इधर भी इधर भी। फिर सात साइड वाला बनाओ, आठ साइड वाला बनाओ, दस साइड वाला बनाओ। जिंदगी में बहुत टाइम है, लोग बोल रहे हैं ऐसा करो, हम करेंगे नहीं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कैसे करना है। हंड्रेड साइड वाला बनाओ। ऐसे ही इसमें से सर्कल कब बनता है? जब इनफाइनाइट साइड्स होती है। दिख रहा है आपको कि धीरे धीरे सर्कल के शेप का होते जाएगा, अभी नहीं दिख रहा क्योंकि छह साइड है सिर्फ, लेकिन अगर मैं आगे बढ़ते बढ़ते सौ साइड वाला बनाऊं ना तो ऑलमोस्ट सर्कल दिखेगा। हजार साइड वाला, दस हजार साइड वाला, तो धीरे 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 इनफाइनाइट साइड पे वो सर्कल बन जाएगा। तो आपको लगता है कि जब आप सर्कल बना रहे हैं तो डायरेक्शन चेंज नहीं हो रहा, लेकिन जब आप सर्कल बना रहे हैं तो देखो यहाँ पे हर पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज हो रहा है। अगर डायरेक्शन चेंज नहीं होता तो यहाँ से सीधा जाता ना। अगर मैं यहाँ से सर्कल बनाना शुरू करता हूँ और डायरेक्शन चेंज ही नहीं करता हूँ तो सीधा सीधा जाऊंगा इस तरफ या सीधा सीधा इस तरफ। लेकिन अगर मुझे सर्कल बनाना है तो हर पॉइंट पे मुझे डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, इधर इधर, देखो डायरेक्शन चेंज हो रहा है, फिर ऐसे करके सर्कल बनेगा। तो सर्कल के हर एक पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज होता है, ठीक है। जैसे आप पेंसिल घुमा रहे हो वैसे ही जब आप कुछ भी चीज सर्कल में घुमाते हो तो हर एक पॉइंट पे उस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी चेंज होगी। तो ये जो हमने एक्सरसाइज किया ना, स्क्वायर, फिर पांच साइड, छह साइड हेक्सागोन, सात साइड, सौ साइड, वो इसलिए किया क्योंकि आप पेंसिल से ड्रॉ करोगे तो आपको क्लियरली समझ में आता है कि पेंसिल का डायरेक्शन चेंज नहीं करोगे तो फिगर ही नहीं बनेगा। अगर मैं स्क्वायर बनाने जाऊं तो स्क्वायर में अगर इधर आके पेंसिल का डायरेक्शन चेंज नहीं किया तो आगे ही चले जाऊंगा, फिर आगे चला जाऊंगा, फिर आगे चला जाऊंगा, तो स्ट्रेट लाइन बन गई ना। अगर मुझे स्क्वायर बनाना है तो यहाँ पे डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, फिर यहाँ के डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, फिर यहाँ के डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, तब जाके स्क्वायर बनेगा। अगर पेंटागन करना है तो भी वैसे ही होगा, हेक्सागन, हजार साइड वाला सर्कल बनाऊं तो भी हर पॉइंट पे मुझे डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। When an object is moving with a constant speed, uniform, constant speed मतलब uniform, along a circular path, the change in velocity is only due to change in direction. अगर उसकी स्पीड चेंज नहीं हो रही, याद रखो स्पीड में कोई डायरेक्शन नहीं होता, लेकिन अगर उसकी स्पीड चेंज नहीं हो रही तो वेलोसिटी क्यों चेंज हो रही है भाई? क्योंकि वेलोसिटी खाली स्पीड नहीं होता, वेलोसिटी में मैग्नीट्यूड तो होता ही है, प्लस उसमें डायरेक्शन होता है, और हर एक पॉइंट पे सर्कल में डायरेक्शन चेंज होता है तो वेलोसिटी भी चेंज होगी due to change in direction. Hence it is accelerated motion, ठीक है, because velocity change हो रही है। अगर वेलोसिटी भी चेंज नहीं होती तो एक्सेलरेशन जीरो हो जाता ना, जीरो एक्सेलरेशन में ही ऐसा होता है कि वेलोसिटी चेंज नहीं होती, लेकिन यहाँ पे कंटिन्यूसली वेलोसिटी चेंज हो रही है तो ये एक एक्सेलरेटेड मोशन है, यहाँ पे कोई तो एक्सेलरेशन होगा।
When an object moves with a constant speed along a circular path, the motion is called uniform circular motion. Example, the motion of a stone in a sling. ये फार्म्स वगैरह पे आपने देखा होगा, एक रस्सी होती है, उसके यहाँ पे यहाँ पे पत्थर लगा देते हैं, फिर ये यहाँ से पकड़ के रस्सी को घुमाते हैं और लास्ट में छोड़ देते हैं, तो ये पत्थर दूर जाके गिरता है। जो एनिमल्स घास वगैरह खा रहे होते हैं फार्म में, उनको भगाने के लिए यूज़ किया जाता है ये, क्योंकि आप जा जाकर दौड़ दौड़ कर कितने एनिमल्स भगाएंगे, तो फार्मर अपने एक जगह पे होता है, वहाँ पे पत्थर रखता है और ये एक स्लिंग रखता है, ठीक है। ये स्लिंग में यहाँ पे स्टोन रखता है, फिर ये स्लिंग को यहाँ से घुमाता है जोर जोर से, जोर जोर से, फिर यहाँ पे आके छोड़ देता है, तो पत्थर दूर जाके वो एनिमल पे गिरता है या एनिमल के आजू बाजू गिरता है और उसको भागना पड़ता है वहां से। फिर दिया है any point on a bicycle wheel when they are in uniform motion. अगर बाइसिकल का व्हील घूम रहा है और यहाँ पे वो हवा भरने वाला जो वाल्व होता है वो आप देखेंगे तो कंटिन्यूसली यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में घूमते रहता है, अगर साइकिल की स्पीड कांस्टेंट है तो, ठीक है। यहाँ पे ये क्या दिया हुआ है कि अगर आपको स्पीड फाइंड आउट करनी है, कोई भी चीज़ सर्कल में ऐसे ऐसे घूम रही है, उसकी स्पीड फाइंड आउट करनी है, तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस क्या हो गया, जब वो सर्कल पे घूमता है तो ये बॉर्डर जो है वो फाइंड आउट करना है, तो मैं डिस्टेंस को सर्कमफ्रेंस लिख सकता हूँ ना, बिकॉज सर्कल के पूरे राउंड घूमूंगा तो कितना डिस्टेंस कवर होगा, ये सर्कमफ्रेंस जितना। तो सर्कमफ्रेंस अपॉन टाइम, सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या है, टू पाई आर. टाइम को हम लोग जनरली टी लेते हैं। आर क्या है भाई, R is radius of circle. Circumference का फॉर्मूला टू पाई आर याद है ना, तो मुझे स्पीड मिल गई two pi r upon T. Okay, find out more examples of circular motion in day to day life, find out करो और कमेंट में मुझे बताओ यहाँ पे, ठीक है। अब determining the direction of velocity in uniform circular motion, ये ना आपके पास दिवाली वगैरह में आपने वो चक्री वाला होता है, पता है, चक्री ऐसे घूमती है, उस पर आप यहाँ पे फायर लगाओ तो गोल गोल घूमती है और उसमें से स्पार्क्स निकलते हैं। वो स्पार्क्स आप कभी देखेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि गोल घूमने में वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या होता है, एकदम अच्छे से समझ में आएगा। अगर चक्री ऐसे घूम रही है तो आपको दिखेंगे स्पार्क्स ऐसे ऐसे होंगे, ठीक है, ऐसे होंगे स्पार्क्स पूरे, हर पॉइंट पे स्पार्क का डायरेक्शन अलग होता है। ऐसा नहीं होता कि चक्री ऐसी है सारे स्पार्क्स इधर ही निकल रहे हैं, हर पॉइंट पे अलग अलग ऐसे निकलते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हर पॉइंट पे वेलोसिटी उसकी वो डायरेक्शन में होती है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल अगर आपको चेक करना है, मेरे पास ना प्रैक्टिस कराने के लिए ये दो चीज़ें हैं नहीं, आपको बताता हूँ कैसे आएगा। आपने ये देखा होगा ना, इसको हुला हुप बोलते हैं, ऐसे गोल गोल घुमाते हैं बॉडी यूज करके। ये हुला हुप अगर आपके पास है ना या आपके किसी फ्रेंड के पास, तो वो लो और उसमें एक बॉल रखो, कोई भी बॉल रख सकते हो। फिर ये बॉल को जोर से यहाँ से घुमाओ और जब ये फुल स्पीड में घूम रहा हो तब ये रिंग को उठा लो, ठीक है, ये हुप को उठा लो। तो अगर बॉल सपोज यहाँ पे है ना, तो बताओ कहाँ जाएगा? अगर बॉल फुल स्पीड में घूम रहा है और आपने हुप उठा लिया तो बॉल कहाँ जाएगा?
बॉल ऐसे सीधा जाएगा यहाँ पे ऐसे। अगर बॉल यहाँ पे है और आपने उठा लिया तो बॉल ऐसे जाएगा, यहाँ पे है तो ऐसे जाएगा, यहाँ पे है तो ऐसे जाएगा, ठीक है। ये ऐसे, ये जो लाइन होता है ना सर्कल, उसके एकदम यहाँ पे ऐसे टेंजेंट बोलते हैं इसको, जो आपको टेंथ स्टैंडर्ड में आएगा वैसे जाएगा। आप ऐसा सोच रहे होंगे जब आप स-, ये रिंग उठा लोगे तो बॉल गोल गोल ही घूमना चाहिए, गोल गोल नहीं घूमेगा। जैसे ये बॉल स्पीड में घूम रहा है और आपने ये रिंग उठा लिया तो बॉल जहां पे भी अगर इधर है तो ये ऐसे ही इस डायरेक्शन में जाएगा। ओके, तो ये एक अच्छा एक्सपेरिमेंट है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में जो चीजें होती है, जो ऑब्जेक्ट होता है उनका डायरेक्शन क्या होता है। ये स्पीड इसकी भले कांस्टेंट हो पूरे सर्कल में, कंटिन्यूअस सेम स्पीड पे जा रहा हो, लेकिन उसकी वेलोसिटी हर पॉइंट पे चेंज हो रही है। बिकॉज यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कौन सी डायरेक्शन में, ऐसे मत सोचो ये डायरेक्शन में, इसकी वेलोसिटी ये डायरेक्शन में, इसलिए तो जैसे ही आप हुप उठाएंगे तो बॉल इधर निकल जाता है ना, बिकॉज वेलोसिटी वो डायरेक्शन में थी। फिर जब यहाँ पहुंचा तो इसकी वेलोसिटी ये डायरेक्शन में, ऐसे मत सोचो कि ऐसे ये डायरेक्शन में नहीं है, वो तो ऐसे रिंग में सर्कल के कारण घूम रहा है। जैसे ही सर्कल उठा लोगे तो बॉल यहाँ से छूट के इधर चला जाएगा, ठीक है। आप खुद से एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो, आपको मस्त समझ में आ जाएगा कि हर पॉइंट पे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में जो ऑब्जेक्ट होता है उसकी वेलोसिटी कौन से डायरेक्शन में जाती है, समझा। तो यहाँ पे इन्होंने जो मेथड दिया हुआ है ना कि लेट्स ट्राई दिस, इसमें एक ऐसे एक डिस्क दी हुई है और डिस्क को स्पीड से घुमाया है और उसके ऊपर एक कॉइन रखा है। तो डिस्क जब बहुत स्पीड घूमने लगेगी तो ये कॉइन उस पर से उड़ जाएगा। तो कॉइन उड़ के कौन से डायरेक्शन में जाएगा? डिस्क के अंदर जाएगा, डिस्क से सीधा बाहर जाएगा? नहीं। अगर ये डिस्क ऐसे घूम रही है ना, स्पीड में ऐसे ऐसे से घूम रही है, तो कॉइन सपोज यहाँ पे, तो जब कॉइन उस पर से स्लिप होगा तो कॉइन ऐसे जाएगा, अगर यहाँ से स्लिप होगा तो ऐसे जाएगा, यहाँ से स्लिप होगा तो ऐसे जाएगा। जैसे बॉल जा रहा था ना एग्जैक्टली वैसे, क्योंकि वेलोसिटी उसकी वो डायरेक्शन में है, ठीक है। तो यही यहाँ पे लेट्स ट्राई दिस में दिया हुआ है। वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट आपको वो एक्सपेरिमेंट ट्राई करेंगे तो ही समझ में आएगा। आपके घर में शायद कुकर का रिंग होगा, कुकर के रिंग में भी छोटा सा बॉल लेके आप स्पीड में घुमाइए और कुकर का रिंग उठा लीजिए, तो आपको दिखेगा कि बॉल है ना वहां से ऐसा नहीं कि गोल ही घूमते रहेगा, जैसे ही रिंग उठाएंगे बॉल सीधा ये डायरेक्शन में जाएगा, अगर इधर है तो इधर जाएगा। ट्राई करके देखो एक बार, कमेंट्स में मुझे बताओ कि आपको समझ में आया कि नहीं। तो यहाँ पे वही बोला है कॉइन का ऐसे ही होगा, ठीक है। अब मैंने आपको ये सॉल्व एग्जाम्पल्स में से सेकंड वाला एंड फोर्थ वाला ऑलरेडी करा दिया है। इसके बाद हम लोग आएंगे न्यूटन्स Laws of Motion में। उसके पहले दो क्वेश्चंस हैं, वो कर लेते हैं क्या, ये फर्स्ट और ये सेकंड, चलो कर लेते हैं। ये फर्स्ट एग्जाम्पल दिया है, an athlete is running on a circular track, circular track पे भाग रहा है, he runs a distance of 400 metre in 25 seconds before returning to his original position. ऐसे भागते भागते गोल गोल भाग रहा है, 400 मीटर भागता है, यहां से शुरू किया था और वापस वहीं पे पहुंच जाता है, ठीक है। वापस वहीं पे पहुंचा मतलब क्या जीरो होगा?
बताओ जल्दी। वो भागा तो है तो डिस्टेंस तो जीरो नहीं है, बेचारा थका भी होगा, लेकिन उसका डिस्प्लेसमेंट जो है एस वो जीरो होगा, because displacement depends on the place. अगर पहले जो प्लेस पे था सेम प्लेस पे वापस आ गया तो उसका डिस्प्लेसमेंट जीरो है, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो 5000 किलोमीटर जाके वापस आया तो भी उसका डिस्प्लेसमेंट जीरो। तो अगर ये सर्कल 5000 किलोमीटर लंबा है, पूरा भाग भाग के बेचारा वापस वहां पे पहुंचा जहां से शुरू किया था, तो डिस्प्लेसमेंट तो जीरो ही आएगा, लेकिन डिस्टेंस जीरो नहीं होगा। डिस्टेंस इसका सरकमफ्रेंस होता है, यहाँ पे पूछा नहीं है लेकिन बता रहा हूँ। तो डिस्टेंस उसने 400 मीटर कवर किया 25 सेकंड्स, तो हम लोग लिखेंगे total distance travel 400 metres, total displacement zero. Why? As it returns to his original position. Original final position same है। टोटल टाइम कितना है? 25 सेकंड्स। पूछा है what is his average speed and velocity. Average speed का फॉर्मूला क्या है? Total distance covered upon total time. याद रखना है एवरेज में टोटल लेने का हमेशा, दो तीन चीजों में ब्रेक किया होगा तो सबका सम ले लेंगे। टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया? 400 मीटर। टोटल टाइम कितना है? 25। 25 के टेबल में 400 जाता है ना, 25 वन ज़ार, 25 वन ज़ार, 25, 15 बचा 150, 25 सिक्स ज़ार, तो आपको मिला 16 अपॉन 1 which is 16। तो एवरेज स्पीड आ गई 16 मीटर्स पर सेकेंड। एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है? Total displacement upon total time. लेकिन टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या है? जीरो, क्योंकि वो फिर से भागकर यहाँ से शुरू किया, भागकर वापस वहीं पे पहुंच गया, तो सेम प्लेस पे आ गया। Final position initial position same है, माइनस करोगे तो जीरो ही आएगा ना, तो जीरो। टाइम भले 25 लगा लेकिन जीरो को 25 से डिवाइड करोगे तो जीरो ही मिलेगा, करेक्ट। आपको जीरो को 25 पीसेस में डिवाइड करना है, कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते, जीरो ही आएगा। अब ये आ गया आपका एवरेज वेलोसिटी। ओके, तो अभी यहाँ पे हमने ये भी निकाल लिया और ये भी निकाल लिया, आया समझ में? तो अपना फर्स्ट एग्जाम्पल खत्म। लेक्चर 2 में मैंने एग्जाम्पल 2 एंड एग्जाम्पल 4 आपको पूरा अलग-अलग मेथड से सॉल्व करके बताया था। अब देखते हैं एग्जाम्पल 3 जो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। एक्सरसाइज में इसके ऊपर क्वेश्चंस नहीं दिए लेकिन एग्जाम्पल दिया है, तो हो सकता है टीचर ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे और टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में तो आने ही वाला ही है, तो चुपचाप समझ लो क्या कर रहे हैं। ये क्वेश्चन मैं मेरे पेज पे कॉपी करके आपको समझाता हूँ। तो कैंगरू जंप वाला प्रॉब्लम करते हैं। अभी कोई भी आप आपको इमेजिन कर लो, जब आप जंप मारते हो, ठीक है, फ्लोर पे से जंप मारते हो तो आप बाद में क्या हवा में अटक जाते हो, फिर उड़ने लगते हो, क्या होता है आपके साथ? जंप मारने के बाद आप वापस नीचे आ जाते हो। क्यों आते हो नीचे? आपको कोई दिख रहा है क्या आपको हाथ से किसी ने से पैर पकड़ा हुआ और आपको खींच रहा है? नहीं ना। आपको पता है ग्रेविटी करके एक चीज होती है, वो आपको नीचे खींच रही है। आप कहीं पे भी हो अर्थ के ऊपर, आप जब जंप मारने को ट्राई करते हो या अर्थ के ऊपर जाने की ट्राई करते हो तो ग्रेविटी आपको नीचे खींच लेती है। तो जैसे यहाँ पे ये कैंगरू जंप मारेगा, सपोज ये फ्लोर है, उसने यहाँ से ऐसे जंप मारा तो उसको फिर से नीचे आना ही पड़ेगा because उसको नीचे कोई खींच रहा है। कौन खींच रहा है? ग्रेविटी।
अब इसमें दिया हुआ है a kangaroo can jump 2.5 metres vertically, मतलब ऑलमोस्ट 7-8 फुट कैंगरू तो जंप मार लेता है ना इतना लंबा। What must be the initial velocity of the kangaroo. अब एक बात बताओ, जब वो यहाँ से जंप मारेगा, एक पोजीशन पे पहुंचेगा यहाँ पे, ये एक सेकंड नहीं बट एक माइक्रो सेकंड के लिए उसकी वेलोसिटी यहाँ पे क्या हो जाएगी, वो रुक जाएगा ना, फिर यहाँ से वो नीचे आने का शुरू करेगा। तो ये जो पॉइंट है ना जहां पे उसने जंप मार के यहाँ तक पहुंचा, फिर एक माइक्रो सेकंड के लिए वहां पे रुका, रुकता नहीं है एक्चुअली, उसका ऊपर जाना बंद होता है, फिर वो वापस नीचे आना शुरू कर देता है। आप भी जब जंप मारेंगे तो एकदम ही स्लो मोशन कैमरा से अगर आप आपको फिल्म करते हैं तो जंप मारेंगे तो ऊपर एक हाइट तक पहुंचेंगे, फिर वो हाइट से नीचे आना शुरू कर देंगे। तो जो हाइट तक आप पहुंचते हैं ना, वो हाइट पे आपकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, जीरो। आपने जब शुरू किया जंप मारना तो आपको एक स्पीड से जंप मारोगे तो ही ऊपर पहुंचोगे ना, नहीं तो ऊपर ही नहीं पहुंचोगे, वहीं के वहीं खड़े रह जाओगे। तो आपकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है वो नहीं पता, ठीक है, लेकिन आपकी फाइनल वेलोसिटी जब यहाँ पे आप पहुंच जाओगे ऊपर तो जीरो होगी। अब एक्सेलरेशन 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर कहां से आया? ये है ग्रेविटी की वैल्यू, जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है ना, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलते हैं उसको, उसका वैल्यू आप जनरली लेते हैं 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। इसका वैल्यू अलग-अलग जगह पे अर्थ पे अलग-अलग होता है, कहीं कहीं पे 9.7 में 8 होता है, कहीं कहीं पे 9.83 होता है। लेकिन हम जब भी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे नाइन्थ में, टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, तो हम लोग इसकी वैल्यू लेंगे 9.8। ओके, तो ये 9.8 एक्सेलरेशन हमेशा आप पे एक्ट करेगा। कैंगरू जंप मारे कि आप जंप मारो, आपके ऊपर हमेशा ये एक्सेलरेशन एक्ट करेगा। और ये एक्सेलरेशन क्या करता है, ये कैंगरू ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये एक्सेलरेशन क्या करता है, उसको बोलता है भाई तू नीचे आ जा, उसको नीचे खींचता है, ठीक है। आप भी जब जंप मारते हो आपको ये वाला एक्सेलरेशन नीचे खींचता है। तो मैंने आपको बताया था कि एक्सेलरेशन, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी ये सारे वेक्टर्स हैं। क्या है? वेक्टर्स। और वेक्टर्स में क्या होता है? डायरेक्शन। तो मैंने आपको समझाया था वेलोसिटी के केस में कि let's say मैं यहाँ पे ऐसे 10 मीटर्स पर सेकेंड से भाग रहा हूँ और यहाँ से कोई दूसरा बंदा 20 मीटर्स पर सेकेंड से भाग रहा है, तो आपको अगर बताना है तो आप कैसे बोलोगे कि ये 10 मीटर्स पर सेकेंड से जा रहा है, ये 20 मीटर्स पर सेकेंड से जा रहा है? इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं हुई ना, आपको बताना पड़ेगा कि ये 10 मीटर्स पर सेकेंड से राइट में भाग रहा है, इसका बताना पड़ेगा कि ये 20 मीटर्स पर सेकेंड से लेफ्ट की तरफ भाग रहा है, दोनों अपोजिट है। तो जब भी ऐसा होता है वेक्टर्स में तो आप साइन यूज करते हैं। तो आप जनरली यूज कर सकते हैं कि राइट साइड जो जा रहा है वो पॉजिटिव, क्योंकि एक्स और वाई एक्सिस जब आप बनाते हो तो राइट साइड में पॉजिटिव होता है, लेफ्ट साइड में नेगेटिव होता है ना, और वाई एक्सिस में ऊपर पॉजिटिव होता है और नीचे नेगेटिव होता है ना। ग्राफ बनाया ना आपने, तो यहाँ पे देखो ये राइट में जा रहा है ना, तो इसका वैल्यू ले लिया प्लस टेन।
और ये लेफ्ट में जा रहा है तो इसका वैल्यू ले लिया माइनस ट्वेंटी। ये एक एग्जाम्पल दिया है मैंने आपको। तो मैं बोल सकता हूं कि he is running at ten metres per second, she is running at minus twenty metres per second. अगर ये फिगर नहीं भी बनाया और सिर्फ बोला he is running at plus ten, she is running at minus twenty, तो समझ जाता है कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट भाग रहे हैं। क्यों? क्योंकि दोनों की साइन अलग अलग है, इसकी प्लस है इसकी माइनस है। तो आपको समझ में आया वेक्टर्स जब होते हैं तो वेक्टर्स में आप डायरेक्शन कैसे देते हैं, साइन यूज करके। अब कोई बच्चा पूछ सकता है सर इसको प्लस इसको माइनस क्यों, उल्टा कर लो, हंड्रेड परसेंट उल्टा कर सकते हैं, कोई आपको रोक नहीं सकता। इसको माइनस दे सकते हो, इसको प्लस दे सकते हो, लेकिन फिर जब भी कुछ भी कंसिडर करोगे लेफ्ट जा रहा होगा तो प्लस लेना पड़ेगा, राइट जा रहा होगा तो माइनस लेना पड़ेगा। मैंने क्यों इसके पहले ये प्लस और ये माइनस लिया, because generally आप एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का नोटेशन यूज करते हो। एक्स एक्सिस में आप राइट साइड जा रहे हैं तो पॉजिटिव लेते हो, है ना, यहाँ पे देखो वन टू थ्री, इधर minus one minus two, left side minus आता है। वैसे ही वाई एक्सिस में ऊपर पॉजिटिव नीचे नेगेटिव, इसलिए मैंने सेम नोटेशन यूज किया ताकि आपको कुछ नया ना सीखना पड़े। और ज़्यादातर टीचर्स यूज करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप उल्टा नहीं कर सकते। फिजिक्स में वही बहुत सही है कि आपको जो डायरेक्शन चाहिए पॉजिटिव ले सकते हो, जो डायरेक्शन चाहिए नेगेटिव ले सकते हो। ओके, तो मैं ऐसे कंसिडर कर रहा हूँ। अभी इसको हटा देते हैं साइड में, आपको समझेगा मैंने क्यों बताया आपको। तो कैंगरू ऊपर जंप मार रहा है, उसका डिस्प्लेसमेंट दिया है कि वो 2.5 मीटर्स तक ऊंचा जंप मारता है, लेकिन उस पर एक्सेलरेशन कौन से डायरेक्शन में लग रहा है मुझे बताओ। अगर मैं ये एरो इरेज करूंगा तो यहाँ पे उसने जंप तो ऊपर मारी, लेकिन उस पर एक्सेलरेशन जो है वो नीचे लग रहा है। क्यों नीचे लग रहा है? Because वो उसको खींच रहा है। तो अगर ये दोनों वेक्टर्स है, अगर मैंने इसको प्लस 2.5 मीटर्स लिया तो मुझे इसको minus nine point eight metres per second square लेना पड़ेगा, क्योंकि ये उल्टे डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है। ये डिस्प्लेसमेंट तो ऊपर डायरेक्शन में है, एक्सेलरेशन उसको नीचे खींच रहा है। ठीक है, तो ये डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको ये समझ में आ गया तो आपको आगे जाके प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, बस अगर एक बार ये एक्सेलरेशन का डायरेक्शन समझ में आ गया तो आप ये प्रॉब्लम बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हो। कैसे करेंगे? उसने क्या पूछा है भाई? उसने पूछा है यू निकालो, what must be the initial velocity of the kangaroo. हमारे पास क्या है, v है, a है, s है और u निकालना है। हमारे पास तीन इक्वेशन है, दिमाग लगाओ, देखो v equal to u plus a t, s equal to u t plus half a t square. ये दोनों इक्वेशन में आपके पास t होता है, t यहाँ पे है क्या, ना पूछा है ना है, तो ये दो इक्वेशन कंसिडर ही मत करो। तीसरा वाला है v square equal to u square plus two a s. ये क्या है, देखो इसमें s है, a है आपके पास, v दिया हुआ है, u आपको पूछा है। सारी चीजें अवेलेबल है और जो पूछा है वो इसमें अननोन है, हम आराम से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। सिर्फ मिस्टेक कहाँ पे होती है लोगों की, ये साइन कैलकुलेट करने में मिस्टेक होती है। वो मैंने आपको बता दिया कि क्यों उसका साइन मुझे नेगेटिव लेना पड़ता है। ओके, तो ऐसे लिख दूंगा, from third equation of motion v square equal to u square plus two a s. V के जगह पे v का वैल्यू आ जाएगा जीरो, जीरो स्क्वायर, u मुझे नहीं पता, u square plus two into a के जगह पे मैं डालूंगा माइनस नाइन पॉइंट एट। सबसे इंपॉर्टेंट पूरे फिगर में ये था जो आपका डिसाइड करेगा कि आपको राइट आता है कि नहीं, ठीक है। और s क्या है अपना, s है अपना टू पॉइंट फाइव। फिर इसको सॉल्व करते हैं, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यू स्क्वायर, फिर ये प्लस इंटू माइनस बन जाएगा माइनस, फिर ये टू इंटू टू पॉइंट फाइव हो जाएगा फाइव ना, टू पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर देखो, फाइव टू ज़ा टेन, वन टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, फाइव पॉइंट जीरो, तो मुझे मिलेगा five into nine point eight. Nine point eight को फाइव से मल्टीप्लाई कर दो साइड में, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फिर फाइव ज़ा forty five, forty five plus four forty nine, तो आपको आ गया फोर्टी नाइन पॉइंट जीरो। तो आप लिख देंगे u square minus forty nine. ये माइनस फोर्टी नाइन को इधर भेज दो तो आपको क्या मिलेगा, therefore forty nine equal to u square. दोनों तरफ हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्वायर के साथ ये छतरी कैंसिल, बचेगा यू, और फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट होता है सेवन, तो आपको मिल जाएगा सेवन इक्वल टू you. तो आप बोल सकते हो u equal to seven metres per second. Velocity है इसलिए उसका यूनिट सेवन मीटर्स पर सेकेंड आ जाएगा, करेक्ट, मीटर्स पर सेकेंड होता है ना। आ गया आपका फाइनल आंसर। अगर ये आप नेगेटिव नहीं लेते ना तो यहाँ पे आपको क्या आता पता है, यू स्क्वायर इक्वल टू ये प्लस फोर्टी नाइन होता और ये प्लस फोर्टी नाइन को उधर भेजते तो माइनस फोर्टी नाइन आता। माइनस फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट लेंगे आप तो आपको आएगा ही नहीं, क्योंकि इसके लिए आपको एक नया कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा जिसका नाम है कॉम्प्लेक्स नंबर। नेगेटिव नंबर का स्क्वायर रूट आप टेंथ स्टैंडर्ड तक कैलकुलेट ही नहीं कर सकते क्योंकि आपको सिखाया ही नहीं है, आपके सिलेबस में ही नहीं है। इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आपको आएगा कॉम्प्लेक्स नंबर, इसलिए ये नेगेटिव नहीं आना बहुत इंपॉर्टेंट था आपके लिए। और ये वेक्टर है इसलिए हमको पता है कि डायरेक्शन हमको इस तरह लेना पड़ेगा कि समझ में आया नंबर देखकर, ठीक है। तो इसको आगे लिख देता हूं, तो ऐसे आ जाएगा पूरा सोल्यूशन। ये रफ वर्क है, साइड में लाइन बना के कर सकते हो या पीछे कर सकते हो। ये एक बार आप फिगर बना लो, कैंगरू पूरा मत बनाओ, खाली यहाँ पे एक छोटा सा ऑब्जेक्ट बना दो, लेकिन आपको ये डायरेक्शन समझ में आना चाहिए कि ये ऊपर टू पॉइंट फाइव मीटर जा रहा है लेकिन एक्सेलरेशन उसको नीचे खींच रहा है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन। देखो ये ऊपर जा रहा है, ये नीचे जा रहा है। इसीलिए जब मैं एक्सेलरेशन लिखता हूं, अगर मैंने s को टू पॉइंट फाइव लिखा तो मुझे एक्सेलरेशन को माइनस नाइन पॉइंट एट लिखना पड़ेगा क्योंकि वो उससे ऑपोजिट है, ठीक है। चलो फटाफट से कॉपी कर लो, ये फिगर बना लो एक बार नोटबुक में। डन। तो अपना ये थर्ड एग्जाम्पल भी खत्म। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें ये वाला कॉन्सेप्ट मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो हमारे सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स यहाँ पे खत्म हो गए।
तो इक्वेशंस ऑफ मोशन पे हमने सारे प्रॉब्लम्स भी कर लिए, उसके सॉल्व एग्जाम्पल्स भी कर लिए। अब आते हैं हम न्यूटन्स Laws of Motion में। What could be the reason for the following? पहला दिया हुआ है अ स्टैटिक ऑब्जेक्ट, स्टैटिक मतलब स्टेशनरी, एक जगह पड़ा हुआ object, does not move without the application of a force. अगर उस पर कोई फोर्स न लगाए, उसके साथ कोई मस्ती ना करे, तो वो बेचारा वहीं का वहीं पड़ा रहेगा, हिलेगा नहीं। Okay, the force which is sufficient to lift a book, अगर एक बुक उठाने के लिए आपने जो फोर्स लगाया, आपने जो ताकत लगाई from a table, is not sufficient to lift the table. उतना ही फोर्स अगर आप पूरी टेबल उठाने में लगाओगे तो टेबल क्या बोलेगी, बैठे रहे भाई, टेबल हिलेगी क्या? बुक उठाने के लिए जितनी ताकत लगाई उतनी ही ताकत में टेबल नहीं हिल सकती, खली नहीं हो आप। Fruits on a tree fall down when its branches are shaken. अगर फ्रूट आपको तोड़ना है ब्रांच पे, जनरली आपने तो कभी तोड़ा नहीं होगा शायद, अगर तोड़ा है तो आपने देखा होगा कि आप पेड़ ऐसे हिलाएंगे तो वो फोर्स से जो फ्रूट अटका होता है, ब्रांच पे लगा हुआ होता है, वो भी टूट के नीचे गिर जाता है। An electric fan keeps on rotating for some time even after it is switched off. आप फैन को बंद कर देंगे तो भी वो थोड़ी देर तक घूमते रहता है ना। आप साइकिल में भी पेडल मारना बंद कर देंगे तो भी थोड़ी देर तक वो आगे चलते रहती है ना। तो ये है, एक्सप्लेन करना है अगर आपको, तो आप यूज कर सकते हैं Newton's laws of motion. If we look for reasons for the above, we realize that objects have some inertia. ये इनर्शिया का मीनिंग क्या है, ये आपसे अच्छा कोई नहीं समझ सकता। यहां पे देख लो, the inability of an object to change its state of motion on its own. खुद से वो अपना स्टेट चेंज नहीं कर सकता। अगर वो सीधा पड़ा है तो पड़ा रहेगा, अगर वो जा रहा है कहीं पे फुल मोशन में तो भी उसको अगर चेंज करना है तो खुद से चेंज नहीं कर सकता, उसके ऊपर कोई फोर्स लगना चाहिए। जैसे आपके लाइफ में आप इमेजिन कर लो, सुबह उठना है तो जब तक मम्मी आपके ऊपर फोर्स नहीं लगाएगी या पापा आपके ऊपर फोर्स नहीं लगाएंगे तब तक आप हटते हो क्या? नहीं ना, आप हटते ही नहीं हो आपकी जगह से, आप इनर्शिया में रहते हो। या फिर अगर आप कुछ खेल रहे हो, आप मोशन में हो, जब तक आपको बोला नहीं कि भाई गेम खेलना बंद कर, आपके ऊपर एक फोर्स नहीं लगाया, तब तक आप चेंज होता है क्या आपका स्टेट? नहीं होता, आप इनर्शिया में रहते हो। ये मैंने ऐसे ही ट्रिवियल एग्जाम्पल्स दिए हैं, लेकिन आपको इनर्शिया का मतलब समझ रहा है? इनर्शिया का मतलब आप अपने आप से अपना मोशन चेंज नहीं कर पाते, आपके ऊपर कोई फोर्स लगना चाहिए, कोई एक ताकत लगनी चाहिए, तब जाके आप आपका इनर्शिया से आप बाहर निकल सकते हो। ठीक है, तो यहां पे बोल रहे हैं वो, we have learn that inertia is related to the mass of the object. ये आपको समझेगा कैसे आगे। Newton's first law of motion describes this very property and is therefore also called the law of inertia. अगर कहीं पे फिल इन द ब्लैंक्स में या मैच द कॉलम्स में लॉ ऑफ इनर्शिया दिखा तो समझ जाना कि लॉ ऑफ इनर्शिया मतलब Newton's first law of motion. Okay, इसका काइनेमेटिक जो इक्वेशंस हमने किए थे v equal to u plus a t, वो सबसे कोई लेना देना नहीं है, ये अलग है। अभी वहां पे फर्स्ट इक्वेशन था, ये है फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। ठीक है, अभी इसके लिए इसने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं।
Fill a glass with sand, keep a piece of cardboard on it, keep a 5 rupee coin on the cardboard. Now strike the cardboard. कैसे? Strike the cardboard hard using your fingers. Observe what happens. क्या होता है, आपने ग्लास में सैंड क्यों भरी? ताकि ग्लास ना गिर जाए, थोड़ा ग्लास हैवी हो जाएगा, उसके ऊपर कार्डबोर्ड रखा, उसके ऊपर 5 रुपीज का कॉइन रखा, फिर आपने कार्डबोर्ड को मारा ना, तो वो कॉइन कार्डबोर्ड के साथ शायद उड़ के नहीं जाएगा आगे, वो कॉइन जो है वो ग्लास के अंदर गिर जाएगा, बीच में से कार्डबोर्ड स्लाइड होके निकल जाएगा और जो कॉइन है वो ग्लास के अंदर गिर जाएगा। ऐसे क्यों होता है? Because देख लो आप, ग्लास ऐसे है, इसके ऊपर कार्डबोर्ड रखा है, इसमें सैंड भर दिया ताकि ग्लास ना गिर जाए, नहीं तो मम्मी मारेगी, इसके ऊपर कॉइन रख दिया, ठीक है। ये कार्डबोर्ड पे आपने जोर से उंगली से ऐसे फ्लिक करके मारा, जैसे आप आपके फ्रेंड के कान पे मारते हो ना वैसे, तो आपने फ्लिक करके मारा तो ये कार्डबोर्ड उड़ जाएगा और ये कॉइन इसमें नीचे गिर जाएगा। क्यों? Because ये कॉइन एक इनर्शिया में है। किसमें है? इनर्शिया। इनर्शिया का मतलब क्या? कॉइन अपने आप से अपनी स्टेट ऑफ जो मोशन है वो चेंज नहीं कर सकता, ठीक है। तो उसके लिए एग्जाम्पल दिया है। तो Newton's first law of motion ये एक्सप्लेन करता है कॉइन क्यों ग्लास में गिरा। कॉइन ग्लास में गिरा क्योंकि वो इनर्शिया में था। Balanced and unbalanced force. You must have played tug of war. Tug of war मतलब वो रस्सी रहता है और रस्सी के इस साइड 4-5 लोग रहेंगे या जो भी है आपके पास लोग, 2-3 लोग यहाँ रहेंगे और खींचते हैं दोनों। फिर एक बीच में लाइन होती है, जैसे ये टीम का कोई प्लेयर ये लाइन को आगे क्रॉस के करके चला जाता है तो वो हार जाते हैं, ठीक है। तो आप दोनों टीम्स को जोर से खींचना होता है ताकि आप सामने वाली टीम को ये लाइन के इस पार ला सकें। तो ये टग ऑफ वॉर में आपको दिख रहा है कि अगर ये मेन लाइन है और यहाँ पे एक टीम है और यहाँ पे सेकंड टीम है, दोनों टीम फोर्स लगाती है रस्सी पे, ठीक है। बिना फोर्स लगाए ये रस्सी मूव ही नहीं होगी, रस्सी तो वहीं की वहीं रहेगी। जिसका फोर्स ज्यादा होगा उस तरफ वो रस्सी ज्यादा खींची जाएगी, है ना। तो वो बोल रहा है so long as the forces applied by both the sides are equal, that is balanced. Balance मतलब ये इधर से जितना फोर्स लगा सेम फोर्स इधर से लगा। The centre of the rope is static, तो ये रोप मूव ही नहीं होगा ना, बस वही स्टेट में चलता रहेगा सब कुछ। ये लोग भी खींचते रहेंगे, ये लोग भी खींचते रहेंगे। अगर दोनों का इक्वल है, इक्वल मतलब बैलेंस्ड, तो रोप हिलेगा ही नहीं और ये जिंदगी भर गेम चलती रहेगी। In spite of the applied forces, अगर स्टैटिक है उसका मतलब ये नहीं कि रोप पे फोर्स नहीं लग रहा है, दोनों जन बहुत ताकत लगा रहे हैं, यहाँ पे भी ताकत लग रही है, यहाँ पे भी ताकत लग रही है, लेकिन दोनों ताकत इक्वल है तो रस्सी हिलेगी नहीं, फोर्स लग रहा है तो भी नहीं हिलेगी। On the other hand when the applied forces become unequal, unequal मतलब एक तरफ ज्यादा फोर्स आ गया, मतलब अनबैलेंस हो गया, तो नेट फोर्स मतलब जिस तरफ ज्यादा फोर्स है उस तरफ वो जो रस्सी है वो खींची चली जाएगी। तो in the direction of the greater force and the centre of the rope shifts in that direction. आया सब में? तो ये, ये जो है ना, ये इसका definition. An object continues to remain at rest, वो पड़ा रहेगा वहीं पे, और in a state of uniform motion, और चलता रहेगा सेम यूनिफॉर्म मोशन में along a straight line unless an external unbalanced force acts on it.
जब तक उसके ऊपर कोई एक एक्सटर्नल फोर्स लगाया नहीं जो अनबैलेंस्ड है। जैसे कि अगर आप सोए हुए हो, आपका भाई आपको उठाता है या सिस्टर उठाती है तो आप उठते नहीं हो क्योंकि वो फोर्स बैलेंस कर लेता है। आपका जो इनर्शिया है आप सोचते हो नहीं नहीं मैं तो नहीं उठूंगा, बट जैसे ही मम्मी या पापा चिल्लाते हैं तो चुपचाप आपको उठना पड़ता है क्योंकि वो फोर्स थोड़ा ज्यादा लगता है। वैसे ही अनबैलेंस्ड फोर्स जो है वो इनफ होना चाहिए ये ऑब्जेक्ट को हिलाने के लिए। अगर एक बड़ा ट्रक पड़ा है यहाँ पे और आप उसको धक्का मारते हो, आपके धक्के में इतना ताकत नहीं है कि वो ट्रक को हिला सके, लेकिन 25-50 लोग यहाँ पे आ गए और सब लोगों ने मिलकर धक्का मारा तो शायद वो ट्रक हिल जाए, या तो वो वही जगह पर रहेगा, कौन से, एट रेस्ट। और या फिर अगर एक ट्रक बहुत स्पीड से जा रहा है, आपको उसको रोकना है, तो आप हो सकते हैं बड़े-बड़े स्टोन्स यहाँ पे डाल दो, बहुत अच्छा चांस है कि वो स्टोन्स जो फोर्स लगाएंगे वो फोर्स ट्रक को रोक नहीं पाएगी, ट्रक उसके ऊपर से निकल जाएगी। लेकिन आप बड़ी दीवार बना दो, बहुत सारे बड़े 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 पत्थर लगा दो, तो हो सकता है ट्रक रुक जाए, है ना। तो ये क्या बोल रहा है, an object continues to remain at rest और in a state of uniform motion. जो मोशन चल रहा है वो चलता रहेगा along a straight line unless an external unbalanced force acts on it. ठीक है, When an object is at rest or in uniform motion along a straight line, it does not mean that no force is acting on it. जरूरी नहीं कि उस पर फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है। जैसे ये ट्रक यहाँ पे पड़ा है तो ऐसा मत सोचो कि ट्रक के ऊपर कोई फोर्स नहीं है, ट्रक के ऊपर डेफिनेटली फोर्स है, उसका वजन जो है वो जमीन पर एक फोर्स लगा रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो वजन से वो ट्रक मूव होने लगेगी, correct. Actually there are number of forces acting on it but they cancel one another. क्योंकि क्या होता है, ये ट्रक जो है एक फोर्स लगा रहा है यहाँ पे, और नीचे जो जमीन है ना वो भी ट्रक पे फोर्स लगा रही है। आपको ऐसा लगेगा अरे सर क्या बोल रहे हैं, जमीन कैसे फोर्स लगाएगी, आपको आगे जाके न्यूटन थर्ड लॉ में समझ में आएगा। तो ये जमीन भी फोर्स लगा रही है, ट्रक भी फोर्स लगा रहा है, दोनों बैलेंस हो रहे हैं, इसलिए कैंसिल होके जीरो इफेक्ट आ रहा है और ट्रक वहीं का वहीं रह रहा है। अगर ट्रक का वजन बहुत ज्यादा है और ये फोर्स ज्यादा हो जाता है तो ट्रक जमीन के अंदर घुस जाएगा। जैसे आप कीचड़ में चलने जाते हैं और वहां पे आप पैर अंदर डालते हैं तो जमीन जो है आप पे फोर्स नहीं एक्सर्ट कर पाती, आपका जो फोर्स है वो ज्यादा होता है, इसलिए आप कीचड़ में जमीन के अंदर घुस जाते हो। वैसे ये ट्रक अंदर घुस सकती है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। अगर जमीन वाला फोर्स ज्यादा होता तो क्या होता, ये ट्रक पे ऊपर वाला फोर्स लगता और ट्रक हवा में उड़ जाती। वैसा नहीं होता ना। उसका मतलब क्या है कि ऊपर से जो ट्रक के वजन से फोर्स लगा और नीचे से जो जमीन ने फोर्स लगाया वो दोनों इक्वल है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं और जीरो हो रहा है। जैसे टग ऑफ वॉर में इधर से भी खींचा इधर से भी खींचा, इक्वल रहेगा तो रस्सी वहीं की वहीं रहेगी, वैसे ये ट्रक यहीं का यहीं रहेगा। So that the net force is zero. Newton's first law explains the phenomenon of inertia, the inability of an object to change its state of motion on its own. खुद के बलबूते पर वो चेंज नहीं कर पाता।
It also explains the unbalanced forces. मैंने बताया ना आपको unbalanced force which cause a change in the state of an object at rest और इन यूनिफॉर्म मोशन। रेस्ट पे होगा तो भी उसका इफेक्ट आ सकता है, जैसे रस्सी में था, है ना, यूनिफॉर्म मोशन में भी आ सकता है। All instances of inertia are examples of Newton's first law of motion. ठीक है, इनर्शिया वाले सारे, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया। तो आपको अगर Newton's first law of motion का डेफिनेशन पूछा तो आपको ये आना चाहिए, ये उसका डेफिनेशन है। ठीक है, और इसको क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, याद रखना ये। डन। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, देखते हैं Newton second law of motion क्या है। Ask your friend to drop one plastic and one rubber ball from the same height. Terrace पे से उसने फेंका या कहीं ऊपर से फेंका, you catch the balls, which ball was easier to catch and why. मुझे बताओ, सेम हाइट से बॉल फेंका है तो सेम एफर्ट लगना चाहिए कैच करने में, लेकिन आपको पता है कि प्लास्टिक बॉल का वेट बहुत कम होता है, रबर बॉल का वेट थोड़ा ज्यादा होता है, तो जब आप पकड़ेंगे तो आपको प्लास्टिक बॉल में झटका नहीं लगेगा, बहुत ही कम ऐसे जर्क आएगा। लेकिन रबर बॉल या फुटबॉल फेंका उसको पकड़ने में आपको थोड़ा झटका फील होगा, जर्क फील होगा। क्यों? Because जो रबर बॉल है उसका वेट ज्यादा है। जब उसका वेट ज्यादा है और इसका वेट कम है, सेम हाइट से ड्रॉप किया, ठीक है, हो सकता है सेम टाइम पे भी पहुंचे, लेकिन आपको रबर बॉल का वेट ज्यादा है इसलिए उसका झटका ज्यादा लगेगा। वो जो झटका आपको आता है ना उसको बोलते हैं मोमेंटम। क्या बोलते हैं? मोमेंटम। यहाँ पे वर्ड दिया हुआ है, देख लो, मोमेंटम। जनरली हम लोग मोमेंटम को पी से डिनोट करते हैं। अभी आप बोलेंगे सर एम क्यों नहीं यूज किया मोमेंटम के लिए? यार मोमेंटम है ना ग्रीक वर्ड या लैटिन वर्ड से आया जिसमें इसको इम्पेटस बोलते हैं, और इम्पेटस में पी है, उसके पी से इसको पी दे दिया, और एम दे देते तो कंफ्यूज हो जाते कि एम मास का भी एम होता है, है ना, इसलिए मोमेंटम हमेशा पी से डिनोट करते हैं। अब ये मोमेंटम क्या होता है, एक और एग्जांपल ले लो। अगर let's say एक 10 किलोमीटर की स्पीड से एक साइकिल आ रही है और आप यहाँ पे खड़े हो, उसने आपको ठोक दिया, आपको चोट लगेगी, है ना। लेकिन 10 किलोमीटर की स्पीड से ट्रक आ रही है और उसने आपको ठोक दिया तो क्या होगा? हो सकता है आप मर भी जाए ना, पर सेम स्पीड से आ रहे हैं दोनों, तो ये फर्क क्यों? Because truck बहुत बड़ी है, उसका मास, उसका वजन बहुत ज्यादा है, तो उसका मोमेंटम जो है वो बहुत ज्यादा होगा, और जब आपको वो ऐसे क्रैश करेगा आपके अगेंस्ट तो वो मोमेंटम पूरा आपके ऊपर आ जाएगा, इसलिए बहुत ज्यादा चोट लगेगी। जबकि साइकिल का मास बहुत कम है ना ट्रक के सामने, तो, तो उसका भी आपको लगेगा, चोट लगेगी, लेकिन इतनी नहीं लगेगी कि आपको बहुत ज्यादा इंजरी हो जाए। ओके, ट्रक ऐसे 5 किलोमीटर की स्पीड पे भी पकड़ा ना तो 5 किलोमीटर पे साइकिल आई तो थोड़ी सी चोट लगेगी, लेकिन 5 किलोमीटर पे ट्रक आई तो आपको बहुत चोट लगेगी। 5 किलोमीटर की स्पीड से प्लेन आया तो और ज्यादा चोट लगेगी, बस प्लेन का वजन तो ट्रक से भी ज्यादा होता है। ठीक है, तो ये जो इफेक्ट आता है ना इसको बोलते हैं मोमेंटम। यहाँ पे देख लो, The effect of one object striking another object depends both on the mass and its velocity. Mass पे तो डिपेंड करता ही है, वेलोसिटी पे भी डिपेंड करता है। जैसे मैं आपको बताऊं, अगर एक ट्रक है वो आपको पाँच किलोमीटर की स्पीड से ठोकता है और दूसरा ट्रक है वो आपको फिफ्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ठोकता है, ज्यादा कहाँ पे लगेगा? फिफ्टी किलोमीटर पर आवर पे ना, क्योंकि उसकी स्पीड ज्यादा है। दोनों ट्रक सेम है लेकिन यहाँ पे इसकी स्पीड ज्यादा है, तो ये जो वेलोसिटी है ना उससे भी फर्क पड़ता है, मास से तो पड़ता ही है, ठीक है। This means that the effect of the force depends on a property related to both mass and velocity. तो ये इफेक्ट जो आ रहा है आपके ऊपर फोर्स का, वो सिर्फ मास या सिर्फ वेलोसिटी पे डिपेंडेंट नहीं है, वो मास पे भी डिपेंडेंट है एंड वेलोसिटी पे भी डिपेंडेंट है। और ये जो इफेक्ट है, ये इफेक्ट को हम बोलते हैं मोमेंटम। ये इफेक्ट किसका है? फोर्स का इफेक्ट है। और ये किस पे किस पे डिपेंड करता है? मास पे और वेलोसिटी पे। मैं क्यों इतना थियरी करा रहा हूं? ताकि आप ये भूले नहीं। मोमेंटम का जब फॉर्मूला आएगा तब आपको समझ में आए कि मोमेंटम का फॉर्मूला कैसे आया। तो मोमेंटम यहाँ पे आ गया। Momentum is the product of mass and velocity of an object. Momentum को कैसे डिनोट करते हैं? पी। हर बार ऐसे लिखेंगे मोमेंटम इक्वल टू, तो बहुत टाइम लगेगा ना, इसलिए उसके जगह पी लिख दिया तो सबको समझ में आ जाता है कि ये मोमेंटम की बात कर रहा है। और किस पे किस पे डिपेंड करता है? मास एंड वेलोसिटी पे। तो उसका फॉर्मूला है momentum equal to mass into velocity, M V. V तो हम लोग हमेशा वेलोसिटी के लिए यूज करते हैं और स्मॉल एम जो है वो हमेशा हम मास के लिए यूज करते हैं। अगर यहाँ पे मैं मोमेंटम को कैपिटल एम लिखता तो ऐसे आता ना, capital M equal to small M into V, तो कंफ्यूजन होने का चांस है। किसी बच्चे ने स्मॉल एम ऐसे बना दिया कि बड़ा एम दिखेगा तो समझ में नहीं आएगा कि मोमेंटम क्या और मास क्या। इसलिए चुपचाप मोमेंटम को पी से डिनोट करो और इसको स्मॉल एम से, मास को, ठीक है। मोमेंटम का एक और एग्जाम्पल देखना है तो बंदूक की गोली इमेजिन कर लो। अगर गोली आपने हाथ में ली और सामने वाले पे फेंकी तो थोड़ी चोट लगेगी, लेकिन वही गोली अगर बंदूक के अंदर डाला और शूट किया तो गोली आदमी को मार सकती है। बताओ क्यों? Because जब वो गन से शूट होती है तो वो गोली बहुत ज्यादा वेलोसिटी पे जाती है। सेम गोली आपने हाथ से फेंकी तो सामने वाला नहीं मरता, अनलेस अनटिल आप मिथुन हो। मिथुन वाला वो सीन देखा है क्या? उसने हाथ से गोली फेंक कर लोगों को मार दिया था, लेकिन वो तो बॉलीवुड है। बट अगर आप रियल लाइफ में देखो तो आप हाथ से फेंकोगे तो सामने वाले को लगेगा नहीं, थोड़ी सी चोट लगेगी, लेकिन वही गोली अगर गन में डाल के शूट किया तो उसकी वेलोसिटी बहुत हाई होगी, वो मोमेंटम बहुत ज्यादा होगा एंड सामने वाले को ऐसी चोट लग सकती है वो मर सकता है। आया समझ में momentum? Momentum is a vector quantity. बताओ क्यों? बिकॉज मोमेंटम का फॉर्मूला देख लो। मोमेंटम का फॉर्मूला है मास इनटू वेलोसिटी। मोमेंटम किस पे डिपेंड करता है? वेलोसिटी पे। अगर वेलोसिटी वेक्टर है तो मोमेंटम वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, तो मोमेंटम भी एक वेक्टर बन जाएगा।
ठीक है, इसीलिए momentum is a vector quantity. Next है, the rate of change of momentum is proportional to the applied force and the change of momentum occurs in the direction of the force. अभी इसके लिए आप एग्जाम्पल देखो तब जाके आपको ये समझ में आएगा। मैंने आपको बताया था कि रेट का मतलब क्या होता है। रेट का मतलब एक पर्टिकुलर टाइम के हिसाब से वो चेंज हो रहा है, ठीक है, और चेंज मतलब फाइनल और इनिशियल, पहले क्या था और अभी क्या है, उसके बीच में जो डिफरेंस आया, जो बदलाव आया, उसको बोलते हैं चेंज। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या है? मोमेंटम का फॉर्मूला है एम इंटू वी, ठीक है। तो अगर एक ऑब्जेक्ट कंसिडर किया जिसका मास एम है और उसकी इनिशियल वेलोसिटी u है, इनिशियल वेलोसिटी u लेते हैं ना हम लोग हमेशा, याद है ना, पहले भी ली थी हमने। When a force F is applied, force हमेशा F से डिनोट करते हैं, is applied in the direction of its velocity for time t, its velocity becomes v. Tension मत लो, मैं आपको बताता हूँ। लेट्स से एक ऑब्जेक्ट है, उसका मास है m, इसकी कुछ तो स्पीड थी, ये बेचारा आगे जा रहा था स्पीड u से, इसको अचानक से एक F फोर्स लगाया, इस पे धक्का लगा F का, तो इसकी स्पीड बढ़ जाएगी, करेक्ट, और ये और स्पीड से जाएगा और उसकी स्पीड आगे जाके बन जाती है v, ठीक है। तो ये हो गया अपना वेलोसिटी v। ये फोर्स कितने टाइम के लगाया? पूरे टाइम नहीं लग रहा है, सिर्फ थोड़े टाइम के लगाया, वो टाइम हमको नहीं पता, वो टाइम है t। तो मैंने एक ऑब्जेक्ट था, उसका मास था m और वो बेचारा u की स्पीड से, u की वेलोसिटी से आगे जा रहा था, उसके ऊपर एक फोर्स लगाया, वो फोर्स से क्या हुआ, वो फोर्स मैंने टाइम t के लिए लगाया तो उसकी वेलोसिटी बन गई v, उसकी स्पीड बढ़ गई कम हो गई वो मुझे नहीं पता, लेकिन उसकी वेलोसिटी चेंज तो होगी। अगर आप चल के जा रहे हैं, आपके ऊपर आपका कुछ मास है, आपकी कुछ इनिशियल वेलोसिटी है, आपको आपके फ्रेंड ने पीछे से एक धक्का मारा, फोर्स लगाया, चार पांच सेकंड के लिए धक्का मारा, या तो आप साइकिल पे इमेजिन कर लीजिए, साइकिल का कुछ मास है, आपका कुछ मास है, आपकी कुछ वेलोसिटी है, आपके फ्रेंड ने पीछे से धक्का मारा, फोर्स लगाया, पांच सेकंड के लिए सिर्फ धक्का मारा, तो आपकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी ना, क्योंकि आपको एक मोमेंटम मिला ना पीछे से। इनिशियल मोमेंटम क्या होगा? मोमेंटम का फॉर्मूला क्या है? M into V, mass into velocity. Initial mass तो एम है, वेलोसिटी u है, तो इनिशियल मोमेंटम आ जाएगा एम यू। फाइनल मोमेंटम क्या होगा? ये सब हो गया, उसके बाद आप, आपका मास तो चेंज नहीं होने वाला ना, आपके फ्रेंड ने आपकी साइकिल को धक्का मारा तो आपका या आपकी साइकिल का मास तो चेंज होगा नहीं, लेकिन आपकी वेलोसिटी चेंज हो जाएगी। तो वेलोसिटी v हो गई थी, तो मास एम वेलोसिटी v, तो फॉर्मूला देखो, मोमेंटम का फॉर्मूला है मास इंटू वेलोसिटी, इसलिए एम वी आ गया। Rate of change of momentum कैसे आएगा? रेट को मत देखो, पहले बोलो change of momentum. Change of momentum मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, है ना, उसको ही चेंज बोलते हैं ना, चेंज मतलब बदलाव, और रेट का मतलब हम लोग उसको टाइम के अगेंस्ट मेजर करेंगे। तो ऊपर आ गया चेंज इन मोमेंटम, जिसकी जगह पे लिखेंगे फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनल क्या है? एम वी, और इनिशियल क्या है? एम यू। तो M V minus M U, नीचे आ गया टाइम, तो rate of change of momentum आ गया यहाँ पे। ये दोनों टर्म में देखो आपको एम दिख रहा है, तो एम को कॉमन ले लो। एम को कॉमन लिया तो यहाँ पे से एम निकाला तो बचा वी, और यहाँ पे से भी एम कॉमन ले लिया तो बचा यू, बीच में माइनस है तो माइनस आएगा, अपॉन टी तो ऐसे का ऐसा। बट ये v minus u upon t क्या है?
याद है हमने ये फॉर्मूला किया था v equal to u plus A T, इसमें u को इधर लेके जाओ तो v माइनस यू हो जाएगा बिकॉज इधर प्लस है, इक्वल टू ए टी। फिर ये v माइनस यू ऐसे ही रखो, a को इधर रखो, ये t को उधर भेजो, t यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड होगा, तो a की वैल्यू क्या आई, v minus u upon t। तो v minus u upon t के जगह पर आप लिख दो a। ओके, ये एक्सेलरेशन का डेफिनेशन ये था ना, acceleration is rate of change of velocity, दिख रहा है rate of change of velocity, ये वाला पार्ट। तो ये जो सर्कल है ये बन गया आपका a। ओके, समझ में आया? तो ये m तो ऐसे का ऐसा है और उसके बाजू में आ गया a। तो हमको फॉर्मूला मिल गया कि rate of change of momentum का फॉर्मूला क्या है, rate of change of momentum का फॉर्मूला है m। ठीक है, न्यूटन सेकंड लॉ बोलता क्या है, the rate of change of momentum, मतलब ये जो हमको आया है इज प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल चैप्टर याद है, डायरेक्ट प्रोपोर्शन इनवर्स प्रोपोर्शन आपने किया था, is proportional to the applied force. तो rate of change of momentum तो मुझे पता है मा है, है ना, rate of change of momentum देखो एम ए बोलो, मा मत बोलो, M A is proportional to the applied force, तो is proportional to the applied force and the change of momentum occurs in the direction of the force. ये तो वेक्टर के लिए बोल रहा है, वो छोड़ दो, लेकिन ये देख लो rate of change of momentum is proportional to the applied force, तो ये लिख दिया। इसको ऐसे लिखने से अच्छा मैं ऐसे लिख देता हूं, F is directly proportional to M A। ठीक है, प्रोपोर्शनल मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अब ये प्रोपोर्शनल का साइन हटाने के लिए आपको याद है क्या करते थे हम, इसके जगह पे इक्वल टू और एक कांस्टेंट डाल देते थे, मैंने सिखाया आपको एट्थ में। तो ये पहले इसको उल्टा लिख दिया, ठीक है, ऐसे देख लो, ये ऐसे लिखा था ना, उसके जगह पे पहले लिख दिया F is directly proportional to M A। फिर मुझे ये साइन हटानी है तो मैं ऐसे ही नहीं हटा सकता फ्री में, उसके जगह पे आएगा इक्वल टू और एक कांस्टेंट के डालना पड़ेगा। बट रिसर्च से फाइंड आउट किया है कि जो के है इसका वैल्यू आता है वन। कैसे आता है, अभी आपके लेवल से बहुत ऊपर है वो तो जाने दो। के का वैल्यू आ जाता है वन, तो ये वन हो गया, तो वन इंटू एम ए क्या हो जाएगा, एम ए। तो आपको फोर्स का फॉर्मूला मिल गया मास इंटू एक्सेलरेशन। आपने शुरू किससे किया था, आपने शुरू किया था मोमेंटम से, फिर न्यूटन सेकेंड लॉ यूज करके आपने rate of change of momentum का फॉर्मूला निकाला, and Newton second law use करके आपने फोर्स का फॉर्मूला निकाला एम इंटू ए। ओके, एक बार रिवाइज करते हैं। ये मैं बहुत टाइम लेके एक्सप्लेन कर रहा हूं क्योंकि मुझे पता है कि ये जब आप करते हैं सब लोग सिर्फ रट्टा मारते हैं, किसी को समझ नहीं आता कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। रट्टा मत मारो, रट्टा मारोगे तो आगे जाके प्रॉब्लम कहीं ना कहीं पे आ जाएगा। हो सकता है नाइन्थ के क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाए, यूनिट टेस्ट सॉल्व हो जाए, लेकिन आगे जाके जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दोगे तब प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। तो ये फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। तो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट ऑफ मास एम और उसकी इनिशियल वेलोसिटी समझ लो, आप साइकिल पे हो, आपका मास और साइकिल का मास साथ में एम है और आपकी एक वेलोसिटी है यू, ठीक है। आप कोई तो एक वेलोसिटी से आगे जा रहे हो, आपके फ्रेंड ने एक फोर्स एफ लगाया, कुछ टाइम टी, पाँच सेकंड, दस सेकंड, बीस सेकंड, जितनी आपकी फ्रेंड में ताकत है, जितना उसके पास फोर्स है उसने लगाया, तो उससे क्या हुआ, आपकी वेलोसिटी चेंज हो गई। चेंज होगी ना, या तो आपको खींचेगा और वेलोसिटी कम करेगा, या आपको धक्का मारेगा और वेलोसिटी बढ़ाएगा, बट चेंज तो लाएगा। तो वेलोसिटी चेंज हो गई वी, हमको फर्क नहीं पड़ता क्या हुई, बट चेंज तो आएगा। इनिशियल मोमेंटम क्या होगा, इनिशियल मास देखो एम है और वेलोसिटी है यू, तो फॉर्मूला है मास इंटू वेलोसिटी, इसलिए एम यू। फाइनल मोमेंटम क्या होगा, आपको धक्का लगने के बाद टाइम टी के लिए आपका मास तो एम ही रहेगा, लेकिन आपकी वेलोसिटी we हो गई तो M V. Rate of change of momentum अगर मुझे निकालना है तो ये रेट से क्या पता चलता है, नीचे टाइम आ जाएगा और चेंज ऑफ मोमेंटम तो ऊपर आ जाएगा, करेक्ट। रेट का मतलब नीचे टाइम, और चेंज क्या होता है, चेंज मतलब जो भी फाइनल था माइनस इनिशियल, बदलाव क्या हुआ तो M V minus M U, ठीक है, चेंज इन मोमेंटम। अब इसमें से एम कॉमन ले लिया, अंदर बचा v माइनस यू और ये अपॉन टी, और ये v minus u upon T हमको पता है इसका वैल्यू ए आता है, मैंने आपको बताया कैसे आता है, ठीक है। एक्सेलरेशन का डेफिनेशन क्या है, rate of change of velocity, तो final minus initial velocity upon time, तो v minus u upon T is always acceleration, ठीक है। तो ये v minus u upon T के जगह पे एक्सेलरेशन लिख दिया, m तो ऐसे ही है, तो rate of change of momentum का फॉर्मूला मिल गया M A. But Newton second law of motion क्या बोलता है कि जो रेट है ना चेंज ऑफ मोमेंटम का, it is proportional, it is proportional to the applied force. हमने एफ लगाया था ना आपके दोस्त ने, तो यहाँ पे एफ लिख दिया, इसको उल्टा लिखा, इस तरफ एफ लिखा, एम ए उस तरफ लिख दिया। अब ये प्रोपोर्शनल का साइन हटाना है तो उसके जगह पे आएगा इक्वल टू के, ये एम ए ऐसे का ऐसा। रिसर्च से फाइंड आउट किया है कि के का वैल्यू वन है, तो ये के के जगह पे वन आया तो वन इंटू एम ए क्या हो जाएगा, एम ए। तो खाली एम ए मतलब एम इंटू ए होता है, इसलिए फोर्स का फॉर्मूला आपको आ गया एम इंटू ए, ठीक है। तो ये आ गया अपना Newton second law. Newton second law की डेफिनेशन क्या है, न्यूटन सेकेंड लॉ की डेफिनेशन ये है, रट्टा मारना है, डेफिनेशन तो आपको बाय हार्ट करना ही पड़ेगा, बट अगर आपको लॉजिक पता है ना तो ये बाय हार्ट करना बहुत ईजी हो जाता है। डन। तो अपने दो लॉ तो खत्म हो गए। ओके, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, consider two objects having different masses which are initially at rest. दो ऑब्जेक्ट पड़े हैं अलग अलग मास के और वो चुपचाप सीधे पड़े हैं। The initial momentum for both is zero. दोनों अगर चुपचाप पड़े हुए हैं मतलब उनमें कोई वेलोसिटी नहीं है ना, अगर वेलोसिटी नहीं है तो मोमेंटम क्या आएगा, मोमेंटम का तो फॉर्मूला ही मास इनटू वेलोसिटी होता है। अगर वेलोसिटी जीरो है तो एम इंटू जीरो क्या आ जाएगा, जीरो। ये एम भले दस हजार किलो क्यों ना हो उसका वजन, लेकिन अगर एक जगह पड़ा है तो उसका मोमेंटम जीरो है।
Suppose a force F acts for time t on both objects. एक ही फोर्स लगाया, पहले ऑब्जेक्ट पे भी लगाया और दूसरा ऑब्जेक्ट पड़ा है उसके ऊपर भी लगाया, ठीक है। ऐसा सोचो, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पड़ा है इस पे भी एफ लगाया, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पड़ा है उसके ऊपर भी एफ लगाया, दोनों का मास अलग अलग है, ठीक है, having different masses. The lighter object start moving faster than the heavier object. However, from the above formula, we know that the rate of change of momentum, that is F, in both the objects is same. ये कैसे आया बताओ? Rate of change of momentum क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या है? M into A है ना, और A क्या आएगा? A आएगा V minus U upon T। तो जो rate of change of momentum आएगा MA, वो तो दोनों पे सेम होगा, correct. However, from the above formula, we know that the rate of change of momentum, that is F, in both objects is same and the total change in their momentum will also be the same. तो जो चेंज आएगा वो सेम होगा, that is FT. ये FT कैसे आ रहा है पता है क्या? यहाँ पे ये MA को लिख दिया V minus U upon T और ये T को इधर भेज दिया। एक बार देख लो, आपको पता है कि F is equal to MA. A का वैल्यू क्या होता है? A का वैल्यू होता है V minus U upon T। ये T को इधर भेज दो तो क्या मिलेगा? F into T equal to M into V minus U। M into V minus U क्या होता है? M को अंदर भेज दो तो आपको मिलेगा M into V minus M into U। Final momentum, initial momentum है ना, चेंज है ना, तो change in momentum is equal to F T. अभी काम नहीं आने वाला, लेकिन ये जो इन्होंने पैराग्राफ दिया हुआ है ना, इसमें दिया हुआ है इसलिए आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। हो सकता है जिंदगी में कभी क्वेश्चन भी ना पूछा जाए नाइन्थ स्टैंडर्ड पे इसके ऊपर, बट ये एफ टी वहां से आया। Thus, if the same force is applied on different objects, the change in momentum is the same. ठीक है, फोर्स अगर सेम होगा तो चेंज जो आएगा मोमेंटम में वो सेम आएगा। दोनों पे इफेक्ट जो आ रहा है वो अलग अलग है, लेकिन जो चेंज है ना दोनों के मोमेंटम में वो सेम है। छोड़ दो, ज्यादा टेंशन मत लो इसका। अभी मैंने आपको ना यूनिट्स नहीं बताया, मोमेंटम के यूनिट्स क्या होते हैं। कभी भी यूनिट्स फाइंड आउट करना है ना कोई भी चीज का, तो उसका फॉर्मूला देखने का, ठीक है। तो मोमेंटम का फॉर्मूला है मास इनटू वेलोसिटी, करेक्ट। तो अगर मैंने यहाँ पे मोमेंटम लिख दिया, suppose momentum is equal to mass into velocity. Mass का यूनिट क्या होता है? केजी, और वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अगर मैं एसआई सिस्टम लूँ, एसआई सिस्टम में मास का यूनिट होता है केजी, वेलोसिटी का होता है मीटर्स पर सेकेंड। तो ये जो मोमेंटम है इसका यूनिट क्या हो गया? केजी इंटू मीटर्स पर सेकेंड। तो ऐसे लिखते हैं केजी मीटर पर सेकेंड। देखो यहाँ पे In SI system the unit of momentum is KG metre per second. दिख रहा है? सीजीएस सिस्टम में क्या हो जाता है? सीजीएस सिस्टम में हम लोग मास किसमें लेते हैं? हम लोग ग्राम में मास लेते हैं और वेलोसिटी लेते हैं सेंटीमीटर में, ठीक है। तो सेंटीमीटर पर सेकेंड, तो जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? Gram into centimetre per second, तो ग्राम इंटू सेंटीमीटर पर सेकेंड। समझ आया मोमेंटम का यूनिट कैसे है? वैसे ही फोर्स का यूनिट डिफाइंड है, जैसे फोर्स का फॉर्मूला था force equal to mass into acceleration. Mass का यूनिट ले लिया केजी और एक्सेलरेशन का यूनिट है mass metre per second square, correct. तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको क्या मिला? KG metre per second square. Force का unit actually KG metre per second square है, लेकिन उसको डिफाइन किया गया है एज वन न्यूटन। बार बार ये लिखना ना पड़े। तो वन न्यूटन क्या होता है? अगर एक किलो का कोई मास एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन बना दे, ठीक है, तो क्या मिलेगा आपको? वन इंटू वन वन, और KG into metre per second square मिलेगा KG metre per second square. तो ये जो आया ना, इसको इन लोगों ने एक नया नाम दे दिया, बोला न्यूटन तूने इतनी मेहनत करके इतने सारे लॉ बनाए, चल तेरे नाम पे हम लोग ये यूनिट बना देते हैं, और उसको बोल दिया वन न्यूटन, ठीक है। तो फोर्स हमेशा आप किसमें मेजर करोगे? न्यूटन में। सीजीएस सिस्टम में उसका यूनिट आता है डाइन। सिर्फ फिल इन द ब्लैंक्स के लिए पता होना चाहिए। डाइन क्या होगा? केजी की जगह पे आ जाएगा ग्राम और मीटर के जगह पे आ जाएगा सेंटीमीटर। सीजीएस सिस्टम जैसा है ना, देखो, तो वहां पे आ जाएगा वन डाइन। ओके, तो न्यूटन एसआई सिस्टम में है फोर्स का यूनिट और डाइन सीजीएस सिस्टम में। समझ में आया? तो अपना यहाँ पे सेकेंड लॉ भी खत्म हुआ। अब ये लेक्चर काफी लंबा हो चुका है, इसीलिए यहाँ पे हम खत्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको Newton's third law of motion कराऊंगा। थर्ड लॉ खत्म करेंगे तब हमको law of conservation of momentum भी करना पड़ेगा, एंड उसी के साथ हमारे एग्जाम्पल्स आ जाएंगे। एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। एक्सरसाइज में जो प्रॉब्लम्स दिए हैं हो सकता है वही लेक्चर में हम सॉल्व करें या फिर नेक्स्ट लेक्चर में करें, लेकिन एक एक चीज आपको हर एक लाइन में एक्सप्लेन करूंगा कि कहां से आ रही है। थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अगर आपको अच्छे से समझना है तो आपको टाइम देना पड़ेगा, तो ही आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Laws of Motion का हर एक पार्ट, हर एक लाइन अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर दो सब्सक्राइब। इतने डिटेल में Science और मैथ्स आपको कोई नहीं सिखाने वाला। Time pass time pass Pappu questions दे देंगे, बाकी क्वेश्चंस आपको होमवर्क मिल जाएंगे, सीधा फॉर्मूला रटवा देंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पे हर एक चीज आपको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.